हरि ओम नारायण हरि। आप सब लोगों का मेरे YouTube channel Maitry tarot reading में सकारात्मक रूप से हार्दिक स्वागत है। आप सब लोग स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। इसी इच्छा से, इसी कामना से, इसी प्रार्थना से, इसी मंत्र से रोज मैं अपना वीडियो शुरू करती हूँ और आज देखते हैं कि माँ का क्या आशीर्वाद आता है। कार्ड्स मेरे सामने आ गए हैं। अब हम देखते हैं कि संदेश क्या है। हम्म? अब हम देखते हैं संदेश क्या है। पहला कार्ड, <clears throat> क्या बोलूं, पहला कार्ड ही जजमेंट का है। पहला कार्ड ही जजमेंट का है। अब इस जजमेंट से होगा क्या? ये जो जजमेंट, ये जो जजमेंट आपकी फेवर में है, इसका असर क्या होगा? आपकी अवेकनिंग होगी, क्योंकि जिस चीज को लेकर के अभी तक आप थोड़ा खुल के सामने नहीं आ रहे थे और कुछ घुटन में थे, वो अब दूर होगी और आप अवेकन होंगे, जागृत होंगे। और अवेकनिंग के बाद आपका एक जो अब जजमेंट के बाद अवेकनिंग, अवेकनिंग के बाद जो अब आपका रिन्यूअल होगा, आप एक नए क्लेवर में, अब आप एक नई ऊर्जा के साथ जब सामने आएंगे तो उसका बहुत पॉजिटिव असर आपके जीवन पर, आपकी सराउंडिंग्स पर, आपके वर्क प्लेस पर, आपके परिवार पर होने वाला है। ये सब पॉजिटिव होगा असर, ये सारा असर जो होगा ये पॉजिटिव होगा। और आपका जो इम्प्रूवमेंट है या आपका जो प्रमोशन है, अगर आप you are in service तो आपका प्रमोशन भी होगा, आप प्रमोट होंगे, जिससे आपकी पावर भी बढ़ेगी, आपका रुतबा भी बढ़ेगा, फाइनेंशियल गेन भी होगा। और ये जजमेंट आपको एक अच्छी स्थिति में लाने वाला है, बहुत अच्छी स्थिति में लाने वाला है। अगला कार्ड क्या कह रहा है?
पहला कार्ड ही जजमेंट का इतनी सारी पॉजिटिविटी लेकर आया है, तो वही पॉजिटिविटी जब आगे बढ़ेगी, थोड़े समय के बाद जब आप फिर एक अपना रिव्यू लेंगे तो क्या होगा, आपको अपनी प्रॉस्पेरिटी दिखने लगेगी, आपको समझ में आने लगेगा कि पहले आप क्या थे और आज आप क्या हैं। आप कई स्टेप आगे जा चुके होंगे, आपकी प्रॉस्पेरिटी आपको खुद समझ में आने लगेगी। दूसरों को तो आएगी ही, लेकिन कई दफ़े दूसरे ज़्यादा देखते हैं, हम लोग कम देखते हैं, अपनी चीज़ को कम देखते हैं। लेकिन जब आप अपना रिव्यू करेंगे तो आपको स्पष्टम स्पष्टम दिखाई देगा अपनी प्रॉस्पेरिटी, आपके परिवार की हैप्पीनेस, आपको अपने परिवार की खुशी भी दिखाई देगी। पहले आपका परिवार उतना चुलबुला नहीं था जितना अब है, क्योंकि जब इंसान को खुशी मिलती है तो निश्चित रूप से वो थोड़ा सा चुलबुला हो जाता है, उसको हंसी मजाक करने का एक मौका मिलता है। वही होगा, खुशी होगी, छोटा-छोटा सेलिब्रेशन होगा, किसी को छेड़ दिया, किसी से मजाक कर लिया, किसी कहीं घूमने चले गए, हर आपका फैमिली मेंबर अपने ढंग से अपनी खुशी मनाता दिखाई देगा। यही तो प्रॉस्पेरिटी है, यही तो एक आ, अच्छा सिम्टम है जजमेंट का। बड़े आज सारे कार्ड ही बहुत ज़्यादा पॉजिटिव आए हैं, बहुत दिनों के बाद इस तरह के कार्ड आए हैं और इस तरह की रीडिंग करने में बहुत आनंद आता है मेरे को। आज सारे कार्ड ना एक्सीलेंट आए हैं, क्योंकि आपकी कैरियर में अपॉर्चुनिटीज, आपको फाइनेंशियल गेन और एक न्यू फाइनेंशियल और कैरियर अपॉर्चुनिटी जो आपको मिल रही है वो क्यों मिल रही है? जो आपने मैनिफेस्ट किया है, आपके मैनिफेस्टेशन का रिजल्ट है। <clears throat> जो जो आपने मैनिफेस्ट किया है ये सब आपके सामने, जो आप चाहते थे, मैनिफेस्टेशन जो आपने किया है, आपकी मैनिफेस्टेशन के असर से ही ये जजमेंट आया है। और अब जो भी आपको प्राप्त होगा वो अबंडेंस में प्राप्त होगा। अगला आपकी मेहनत को दर्शा रहा है, अगला कार्ड आपके हार्ड वर्क को दर्शा रहा है, क्योंकि अगर आपको सफलता मिल गई है तो आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो उस सफलता से लेसन लेते हुए और ज्यादा हार्ड वर्क में जुट गए हैं। आप और अधिक हार्ड वर्क कर रहे हैं और आपका हार्ड वर्क और अधिक आपको उत्साहित करेगा अगली सफलता को पाने में। और आप अपनी जो हार्ड वर्क कर रहे हैं उससे जो आपका स्किल है वो भी डेवलप हो रहा है, आपका स्किल भी बढ़ रहा है।
और ये कार्ड आपकी फैमिली लाइफ को बता रहा है, ये कार्ड आपकी फैमिली लाइफ को बता रहा है जिसमें आपकी म्यूचुअल अट्रैक्शन है अपने परिवार में, अपने वाइफ से, अपने पार्टनर से, और आपका बहुत अच्छी फ्रेंडशिप है। और पत्नी के साथ भी, पत्नी तो है ही है, रोमांस तो है ही है, लेकिन उनके साथ आपकी फ्रेंडशिप भी है, आपसी एक अच्छा तालमेल है और अच्छी आप कोऑपरेट भी करते हैं एक दूसरे को, और आपकी पार्टनरशिप में म्यूचुअल अट्रैक्शन है, म्यूचुअल अट्रैक्शन है। यही म्यूचुअल अट्रैक्शन आपके परिवार में शांति स्थापित किए हुए है। आपके परिवार में जो शांति है वो इसी की वजह से है। अगला कार्ड ये बता रहा है कि पर्सनल लाइफ में और प्रोफेशनल लाइफ में आपके पास बहुत अधिक पॉसिबिलिटीज है, बहुत सारी पॉसिबिलिटीज हैं। अब एक्सप्लोर आपको करना है कि कौन सी पॉसिबिलिटी आपके लिए अति उत्तम है। बहुत सारी ढेर सारी पॉसिबिलिटीज में से आपको अति उत्तम पॉसिबिलिटी अपने लिए चुननी है और वो आप चुन लेंगे। और आपकी जो एक सबसे बड़ी आपकी जो खासियत है वो ये है कि आप इनोसेंट हैं, आप बेफजूल मैनिपुलेशंस नहीं करते हैं। You are a innocent personality, आप एक इनोसेंट पर्सन हैं, ज़्यादा खुराफाती नहीं हैं, आपके दिमाग में खुराफात नहीं चलती है। You are a innocent personality, आप भोले भाले हैं और अपना काम मेहनत से करते हैं, ज़्यादा इधर उधर ना ताकते हैं ना देखते हैं, सीधे सीधे रास्ते पे चलते हैं और अपनी ईमानदारी बनाए रखते हैं। यही वजह है कि जो आपको इतना प्रभु फल दे रहा है, इतना आपको फलदार वृक्ष बना रहा है, क्योंकि जो ठूंठ होता है ना वो खड़ा होता है सूखा, सीधा झुकता नहीं है, लेकिन फलदार वृक्ष हमेशा धरती की तरफ झुका हुआ होता है। वही आपकी पर्सनैलिटी है। कार्ड इसी तरह की आपकी पर्सनैलिटी को दर्शा रहा है, बता रहा है कि आपकी जो इनोसेंस है वही आपकी सफलता का कारण है। जो आपके इष्ट देव हैं आपकी इनोसेंस से ही प्रसन्न है। आप चाहे सीधे हाथ से करें पूजा या उल्टे हाथ से करें, लेकिन आपका जो अन, अन, अंतर है, आंतरिक जो आपका वो है, वो बहुत शुद्ध है।
अगला कार्ड ये बता रहा है, ये कार्ड उनके लिए है, ये कार्ड मदर्स के लिए है। आपकी फैमिली में जो मदर होगी, चाहे वो आपकी वाइफ मदर हो, आपके बच्चों की, या आपकी मदर अपनी हो, तो वो बहुत आपको प्यार करती हैं, लविंग मदर हैं आपके लिए, और आपकी हैप्पीनेस और आपकी केयर बड़ी इमोशनली करती हैं, बड़ी ही इमोशनल वे में वो आपको हैंडल करती हैं बहुत प्यार से। और आप भी उनको, अपनी मदर को बहुत प्यार करते हैं और उनको बड़ा इमोशनली लेते हैं। वो बहुत आपके मन का नाजुक हिस्सा है आपके मदर, याद रखिएगा इस चीज को। अगला कार्ड, अगला कार्ड ये बता रहा है, आप इनोसेंट तो हैं, मगर अपने काम में, चाहे वो फैमिली का हो चाहे आपके प्रोफेशन का हो, आपकी परफेक्शन इतनी है, इतनी परफेक्शन है आपके काम में कि कोई सुई की नोक जितनी कमी भी आपके काम में नहीं निकाल पाता है। सुई की नोक के बराबर भी कमी आपके काम में कोई नहीं निकाल पाता। ये आपके पास ईश्वरीय गुण है, ये आपको ईश्वरीय आशीर्वाद है और आपका परफेक्शन ही आपकी पहचान भी है, आपकी परफेक्शन ही आपकी सक्सेस भी है और आपकी परफेक्शन ही आपके सारे काम को बहुत शीघ्रता से पूरा करवाती है। फुलफिलमेंट होता है आपकी काम का, फुलफिलमेंट होता है आपकी विशेष का, फुलफिलमेंट होता है जो आप काम अपने हाथ में लेते हैं उन सब का। और इसके अलावा आप ट्रैवल के शौकीन हैं, जर्नी करना आपको अच्छा लगता है और वो सारी जितनी भी जर्नी आप करते हैं फ्रूटफुल रहती हैं, फ्रूटफुल रहती हैं। यहाँ पर मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, मेरा एक दूसरा यूट्यूब चैनल है spiritual walk with Maitri, please आप उसको भी अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने मित्रों में, अपने परिवार <coughs> परिवार में। उसमें मैं अध्यात्म की बात करती हूँ, स्पिरिचुअल सब्जेक्ट्स के ऊपर बोलती हूँ, फैक्ट्स के ऊपर बोलती हूँ, तो अगर आप मेरा वो यूट्यूब चैनल subscribe, like और शेयर करें तो साथ में बेल आइकॉन भी ज़रूर क्लिक कर दें ताकि वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाए। हरिओम नारायण हरि। अब अगला कार्ड ये बता रहा है कि आपकी हेल्थ कुछ डामाडोल हो सकती है। आप अपनी हेल्थ का ख्याल रखें, क्योंकि अगर हेल्थ पुअर हो गई तो जितने आप सक्सेसफुल हैं वो स्लो डाउन हो जाएगा। तो स्लो डाउन नहीं करना है, जिस स्पीड से आप काम कर रहे हैं उसी गति से आप काम करें। उसके लिए आपको अपनी हेल्थ का विशेष ध्यान रखना होगा, ताकि अगर आप बीमार हुए तो फाइनेंशियल लॉस होगा, क्योंकि आप अपने काम को नहीं देख पाएंगे। तो इसलिए मैं ये कह रही हूँ कि ये कार्ड आपकी हेल्थ इशू के बारे में है और ये कह रहा है कि आपको अपनी हेल्थ का विशेष ध्यान रखना होगा। आप एक बार अपना थॉरो चेकअप भी करवाएं और अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसका पूरा ट्रीटमेंट लें आप। कोई ऐसी बात नहीं, आप पूरा ट्रीटमेंट लें। अगला कार्ड आपकी लीडरशिप को बता रहा है कि आपके अंदर लीडरशिप क्वालिटी है और आप एक मन से बड़े भले मानुष हैं, जिसकी वजह से सब लोग आपके ऊपर पूरा विश्वास करते हैं कि अगर आपके हाथ में कोई बात आ गई है, कोई निर्णय आपको ही लेना है, तो वो कभी बायस नहीं होगा, वो कभी एक पक्षीय नहीं होगा, वो सबकी फेवर में होगा। तो आप में जो लीडरशिप क्वालिटी है, लोगों को मालूम है कि अगर कोई चीज़ आपके हाथ में गई तो उसकी गुड न्यूज़ ही आएगी, उसमें कुछ किसी का मन नहीं टूटेगा। आप एक ऐसा निर्णय लेंगे जितना सर्कल होगा वो सबकी फेवर में होगा। और इससे क्या है कि आपको एक पब्लिक रिकॉग्निशन बहुत अच्छे से मिल, मिली हुई है, मिलेगी ऐसा नहीं कह रही हूँ, मिल सकती है ऐसा भी नहीं कह रही हूँ, मिली हुई है, क्योंकि ये सारा जो आपको ईश्वरीय आशीर्वाद है और आपके अंदर जो एक इनोसेंस है, भोलापन है, सरलता है, आप किसी के लिए कोई मैनिपुलेशन नहीं करते हैं। लोग असफलता मैनिपुलेशंस की वजह की होती है, क्योंकि जब हमारे मन साफ नहीं होते हैं ना, तो फिर हम कामयाब भी नहीं हो पाते हैं। कितने ही हम स्किलफुल हों, कितने ही हम परफेक्ट हों, लेकिन हमारा अंदर भी अच्छा होना चाहिए। जब हमारा अंदर अच्छा होगा तो हमें बहुत भाग लगेगा, फल लगेगा। तो आज की रीडिंग जितनी आपके साथ रेजोनेट की हो उतनी लीजिएगा, और जो आपके साथ रेजोनेट ना करे उसे जाने दीजिएगा। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे YouTube channel Maitry tarot reading को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन जरूर क्लिक कर दें ताकि वीडियो अपलोड करते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। हरिओम नारायण हरि।